अगर आप Amazon Prime वीडियो को अपने टीवी में लोग इन करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं इस वीडियो में आपको पूरा बताने वाला हूँ अगर आप किसी और तरीके से कर रहे होंगे अगर आपको नहीं हो पा रहा है तो यह वीडियो आपके लिए देखते रही है इस वीडियो को लास्ट तक तो यह सबसे पहले हमें चले जाना है Amazon Prime वीडियो अप्लिकेशन पर और इसे ओपन कर लेना है अपने टीवी पर तो यहां पर देख सकते हो यह मैंने ओपन कर लिया है ओपन करने अक बाद यहां पर कुछ इस तरीके एक आप्सन मिलेगा आपको साइन आप यहां पर साइन यहां पर कर देना है साइन इन एन स्टार्ट वाचिंग तो जैसी आप इस पर क्लिक करोगे आपको कुछ एसे एंटर कोड ऐसा कुछ ऑप्सन देखने को इंटरफेस देखने को मिलेगा तो यहां पर देख सकते हो यहां पर एक नीचे लिखा गया है प्राइम वीडियो यहां पर देख सकते हो चाहिए और लिएप सब्सक्राइब करना ओक्राइब проक्राइब का option मिलेगा login to join prime ठीक है तो login to join prime कर लेना है करने के बाद आपको यहाँ पर email और password जो भी आपका account का password और email है वो यहाँ पर enter करके sign in कर लेना है अपने chrome browser पर तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने कर रखा है यह मैंने अपना Gmail और password यहाँ पर enter कर दिया अब आपको यहाँ पर sign in कर लेना है तो यहाँ पर गईज मैंने एक वीडियो बनाने के लिए कभी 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 ऐसा option आ जाता है जब बार बार आप login करते हो तो कुछ इस तरीके से आ रहा है तो मैं इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत बार यहाँ पर एक लिंक मिल जाएगा जिस्ट आपको लिंक पर क्लिक करना है वैसे नॉर्मल यहाँ अगर फर्स टाइम करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इसू देखने को नहीं मिलेगा तो यहाँ पर एप्रूव का एक option मिल जाएगा आपको एप्रूव कर लेना है करना है कि अगर देखनी को मिलता है उपर देख सकते हो यहाँ पर प्रोफाइल का एक option मिल रहा है तो इस पर हंए क्लिक करना है क्लिक करने बाद आपको एक option मिले ड़े वास एनिवयर सबसे नीचे चले जाओं मिलेगा सबसे नीचे मज़िस देख सकते हो hem इस पर आपको देख सकते हो कुछ इस तरीके के जैसी आपको इस पर क्लिक करोगे तो नीचे एक option मिल जाएगा यहाँ पर देख सकते हो streaming media player में एक link मिलता है हमें देख सकते हो यह streaming media player कुछ इस तरीके के देखने को मिलता है यहाँ पर एक link मिल जाएगा sign in your Amazon to enter code तो इस पे हमें click कर देना है यह blue color का link आपको देखने को मिल जाएगा तो अब यहाँ पे जो code का एक option आजाएगा देख सकते हो यहाँ पे अपना code enter कर देना है जो आपकी TV पे दिख रहा है तो यहाँ पे देख सकते हो के A7 यह जो भी आपकी TV पे code दिखता है उसको अब यहाँ पे हमें enter कर देना है and then register करना है ठीक है तो यहाँ पे मैंने कर दिया है यहाँ पे code enter कर दिया है यहाँ पे आप register device पे click करना है तो यहाँ पे देख सकते हो यह register successfully हो गया है और यहाँ पे आपकी TV पे भी यह ऐसा कुछ सब्सक्राइब कर लेना है नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन मिल रहा होगा बागी कुछ भी पूछना हो तो comment box में पूछ सकते हो थैंक्स फॉचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में